हलो गाइस वेलकम बैक तो दे चैनल मैं हूँ डीजे जैनिस दवे और सवागत आप सभी का मेरे इस वीडियो में सो गाइस काफी सारे कमेंड्स और रिक्वेस्ट थे कि मैं वीडियो बनाऊ डीजे म्यूजिक कलेक्शन जो है आपको कैसे आपको अपडेट करना है कैसे आपको कलेक्शन बनाना है कौन से वेबसाइट के लेटर पार्ट में बताऊंगा सबसे पहले हम जनर्ल टॉक करेंगे कि आपको अपना म्यूजिक कलेक्शन जो है या फिर आप DJ Music Library बोलो. वह क्या करना है! First question आपको करना क्या है उसको बनाने के लिए second question है why आपको वो क्यों करना है means what is the importance of doing the DJ music library या फिर आपको अपना collection की update करना है maintain करना है और तीसरा question जो है वो है how मतलब आपको वो कैसे करना है so सबसे पहले हम बात करेंगे what की means आपको क्या करना है उसके लिए तो दोस्तों मैं आपको बता दूगी या तो आपके पास कोई collection पढ़ा हुआ है पहले से means music का collection है या फिर आपको उसको download करना है अब कहां से download करना है वो मैं आपको बात में बताऊंगा so first thing you have to download the music ओके अब आपके पास एक song का एक collection है तो उस song को आपको सबसे पहले sort out करना है sort out करना है मतलब आपको उसको अलग-अलग folders में डालना है अलग-अलग folders में कैसे डालना है अगर आप एक pure EDM artist हो means आप only EDM music में interested हो या फिर एक EDM producer हो तो आपको पता होगा different type के genres के बारे में like dubstep, house, techno, trap तो आपको क्या करना है sorting out में आपको अपना सारा music अलग-अलग folders में sort out कर देना है अगर आप एक Bollywood DJ हो या फिर आपको क्लब में DJing gigs करना चाहते हो या करते हो तो आपको year wise आप उसे sort out कर सकते हो या फिर आपके interest के इसाप से like romantic dancing या फिर आप जैसे मैं करता हूँ में year wise sort out करता हूँ like DJ remix of 2017 एक फोल्डर में 2018 एक फोल्डर में और 16 like you can do anything और अगर आप एक marriage like marriage functions में आप DJing करते हो local marriage इसमें professional parties में जो की बड़े-बड़े जो marriage functions होते है तो उसके लिए आप dancing songs Punjabi songs, EDM का एक अलग folder बना सकते हो जिसमें आप साथे ट्रांस और सब कुछ डाल सकते हो so you can do like this गर्बा का एक folder बना दिया आपको अपना पूरा collection मेंटेन इस तरीके से रखना है second question है why मतलब आपको ये क्यों करना है तो इससे काफी सारे फाइदे है सबसे पहला फाइदा जो है वो है अगर आपको कोई party का offer आता है या फिर आपको कोई gig मिलता है तो होता है कि हर gig के पहले आपको अपना song collection देखना पड़ता है और उसके अंदर आपको सारे few points और सब को set करने पड़ते हैं और अगर आपका collection arrange नहीं है तो आपको सबसे पहले तो अपना song का track ले select करना पड़ता है तो अगर आपका collection sort out है different folders में है तो होगा यह कि आपको collection के पहले कुछ करना नहीं पड़ेगा आपका पूरा gig के पहले आपकी collection पूरी ready होगी और वो बहुत easy हो जाएगा second thing जो है वो है कि जब आप अगर आपके पास time नहीं है उसको arrange करने का लेकिन आपके पास sort out किया हुआ पड़ा है I mean जो cue points है वो आपने set नहीं किये अब यह सब कैसे करना है उसका में एक separate video बनाऊंगा कि आपका song जो है एक song को आपको prepare कैसे करना है तो आपके पास अब एक arrange collection है तो जब आप play कर रहे हो आपने कुछ decide नहीं किया अगर से लेकिन आपके पास अगर arrange folders है तो आप उस folders के ही साब से प्ले कर सकते हो next song आपको क्या play करना है आपको पता होगा क्योंकि आपको पता है इस folder में यह song है तो आपको search जो इतने सारे tracks होंगे उसमें आपको search करने में आसानी होगी ठीक है थर्ड question यह है कि आपको यह कैसे करना है तो आपको सबसे पहले तो अपने song सुनने होंगे कि कौन सा music कौन सा है अगर you know मतलब internet पे काफी सारे songs जिनके नाम बहुत अच्छे से लिखे हुआ है लेकिन सुनने में उनके quality अच्छी नहीं और यह सब तो आपको सारे song सुनने होंगे और बाद में उनको sort out करना होगा और अगर आप यह एक तरीका में और बता दूँ कि जब आप सुनो तो normally मत सुनो उसको आप DJ software में सुनो तो सुनते सुनते अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप उसमें intro, verse, drop यह सब जो section आते है, build up यहाँ पर आप अपने cue point set करते चलो तो party के पहले आपको बस folder उठाना है और अपने software में डालते रहा है जैसे कि अगर आप record box या यह कुछ use करते हो तो उसमें आपको, you know, like virtual DJ अगर आप use करते हो आप सीधा drag कर सकते हो लेकिन बाके उसमें ऐसा नहीं, उसमें आपको import करना पड़ता है तो अगर आपके उस folder पहले से बना हुआ है तो आप पूरा का पूरा folder import कर सकते हो और उस folder में cue points यह सब को set होगा तो आपको इतनी tension नहीं होगी तो यह होता है कि आपको कैसे करना है ठीक है तो आप song सुनो हो सकता है तो DJ software में सुनो जो भी आप use कर रहे हो virtual DJ, record box, serato, tractor, mix और यह हर एक software के उपर मैं वीडियो लाने वाला हूँ तो अभी मैंने सिर्फ virtual DJ सिखाया है तो अगर आप virtual DJ यूज़ करते हो तो आप उसके अंदर सुनो song सुनते समय, cue points और यह सब set कर दिया करो तो drop section हो गया verse हो गया, intro हो गया और यह अगर आपको नहीं पता है कि verse, intro है सब क्या है तो मैं पहले एक video डाल चुका हूँ कि आपको अपना song यह means counting music के video में तो वो मैं link आपको description में दे दूँगा और अभी अब ज़्यादा time waste नहीं करते हैं जनरल चीजें में आपको आपको बता नहीं थी जो मैंने बता दी कि आपको song collection मतलब क्या है कैसे करना है और अब हम देखेंगे कि हमको जो है song download कैसे करने है कौन से website से तो चलिए शुरू करते है कि अब हम बात करेंगे कि आपको कौन से website से उस करनी है सबसे पहले हम वेबसाइट के बारे में बात करेंगे और उसके बाद मैं आपको मेरी खुद की collection दिखाऊंगा सो वेबसाइट की बात अगर हम करें तो देखें मैं सबसे पहले हम खोल देते हैं और मैं आपको यहां बता दू कि यह मेरा YouTube चैनल है अगर आपने सबस्ट्राइब नहीं किया है तो इसे कर दीजिए और हमारा दूसरा जो चैनल है वह है यह स्लिक स्टूडियो जो आप देख सकते हो तो अगर आप एक EDM आर्टेस्ट हो like if you are a EDM आर्टेस्ट तो बेस्ट वेबसाइट में आपको बता हो तो वह है यह SoundCloud So SoundCloud बेस्ट क्यों है क्योंकि इसमें सारे जो ट्रैक्स है वो जैनल वाइस डिफ्रेंशेटेटेट क्यों जैसे मैं आपको दिखा हूँ तो पहला जो है आपको हैस्टेक मार के तर हाउस लिखा हो है मतलब हाउस है electronic है and then dance and EDM So इसमें आपको आप ट्रैक्स सुनोगे आप ट्रैक्स दिखोगे तो आपको जैनल का knowledge आएगा और दूसरी बाद है कि इसमें आपको ट्रैक्स काफे सारे फ्री डाउनलोड मिल जाता है यासे आप फर्स ट्रैक्स देख सकती हो stream और फ्री डाउनलोड तो अगर फ्री डाउनलोड पे क्लिक करो तो आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हो पल देखे सब में अपको फ्री डाउनलोड का option और यह डाउनलोड हो जाएगा और जिसमें नहीं मिल रहा है अगर आप more पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको download का option दिख जाएगा इसमें आपको देखो जैसे यह वाला जो track है इसमें आपको buy all on iTunes इसमें कुछ-कुछ track से आपको buy करने पड़ते हैं और मैं suggest करूँगा कि आप soundcloud use करो आपको पहले sign in करना पड़ेगा जो कि मैंने already कर दिया है उसके बाद main चीज यह है कि means आपको आप इसे regularly use करते रहे है अगर आप download नहीं भी कर रहे है तो भी सुनते रहे है मैं basically मेरा phone use करता हूँ आप देख सकते हो मैं इसमें यह soundcloud जो एफ है यह मैं डाल के रखा है तो अब मैं इसमें soundcloud use करता हूँ तो इसमें नौर्मली songs सुनता हूँ और जितने भी artist है उन सब को follow करता रहता हूँ follow back I mean मैं उनने follow करता रहता हूँ तो कोई भी new track आता है तो मुझे इसमें notification दिखता है जैसे आप web browser में भी देख सकते हो यहाँ पर आपको notification दिखेगा कि किसने आपको follow के और क्या है okay so यहाँ पर आप काफी सारे tracks जोन सकते हो यहाँ पर बहुत सारे tracks है जिसमें आपको free stream free download और सब मिलेगा आपको यहाँ पर आप search कर सकते हो यह collection में अगर आप जाओ तो यहाँ पर आप likes और जो कि मैंने like कर रख है वो सारे songs आपको मिलेंगे यहाँ पर playlist जो मैंने set की है यहाँ जो भी मैंने create की है कोई वो आपको मिलेंगे तो आपको basically इस तरीके से sound cloud यूज़ करना है यह हो गया EDM और इन सब songs के लिए और यह best है I mean free है और अगर आपको दूसरे को यूज़ करने तो एक free website एक और है फ्री website है जो कि record pool है यहाँ से आप अपने songs डाउनलोड कर सकते हो जो कि यह अच्छी website है लेकिन I recommend sound cloud इसमें आपको पहले sign in करना पड़े का और यह सब है यह blogs आते हैं सब okay so यह हो गए best websites उसके बाद में अगर आप एक you know marriage functions में या फिर Indian Bollywood style आपको अगर DJing सिखना है करना है यहां पर आपको इस फोल्डर में जाना है select categories और इस category में आपको MP3 songs पर select करना है okay MP3 songs पर select करते हैं आपको यह सारी चीज़ें दिखेंगी तो आप अपने इसाफ से सारी इसमें काफी अरे आपको सिर्फ डाउनलोड करना है okay so like gujarati हो गया day special honey sing old is gold and then मैं बेसिकली यह जो second जो है वह मैं यूज करता हूँ DJ remix MP3 songs और इसमें जाके इसमें भी आपको काफी सारे DJ remix मिलेंगे लाइक सब non-stop Bollywood dubstep old artist and mashups and singles so मैं basically singles अलग टैब में open करता हूँ और DJ remix तो यह दो टैब मैं generally use करता हूँ इसमें आपको मेरे यह सब तो मेरे पास डाउनलोड किये हुए पड़े हैं और मैं generally 2000 जो latest है वह मैं सब डाउनलोड करता रहता हूँ और इसमें आप कोई भी देख सकते हो काफी सारे songs है इसमें albums आएंगे जो यह first वालर जो मैंने आपको दिखाया था DJ remix MP3 songs इसमें albums आएंगे तो कोई भी एक album अगर किसी DJ ने निकाल आये तो जैसे Bolly Tronic अगर आप इस पर click करो इसमें आपको इस particular DJ के सारे जो इसमें डाले हैं वो आपको दिखेंगे सो और दूसरा है सिंगल DJ remix तो इसमें singles कोई DJ ने डाला है और यह सब आये हैं तो आपको यहां दिखेगा ओके तो यह सारी चीजे में आपको बताई अब दूसरी चीज जो है मैं आपको बताऊं कि मेरे टेबल पर मैं जनरली क्या यूस करता हूं अगर यूजब आप बैठे हो इस यूज़ कर रहे हो तो में एक डाजरी रखता हूं मेरे पास में जिसमें मैं फर्स्स फिंग जो है वह यह तो एक लिस्ट है जिसमें पार दिश्वा स्राफ 155 इन ए और चीविन चलता है और और चाल लिखता रहता हूं like कौन से जैनर के कौन से सॉंग मेरे को डूंडने है means यह डायरी आप यूज कीजिए अच्छा रहेगा उसके बाद I mean यह माउस और जब मैं यहां पर आप गूगल खुलिए डायरेक्ट और गूगल पर अगर आपको कोई भी एक सॉंग चाहिए हिंदी सॉंग है कोई भी सॉंग है तो उसको आप डायरेक्ली सर्च कर ली कर लीजिए और एक वेबसाइट और मैं बता दू हूँ है माई MP3 सिंगर यह वेबसाइट काफी अच्छी है यह वेबसाइट जो मिरको पसंद है इसमें आपको 320 kbps तक के भी सॉंग मिल जाएंगे अलाकि मिर्ची फन में मिलते हैं इसमें भी आपको देखो कैटेगरीज आपको यहां साइट में मिल जाएगी तो यह सारे कैटेगरीज अच्छी ह और इसमें आपको English भी मिलेगे तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हो और English EDM के बारे में एक बात बताना भूल गया कि तो SoundCloud है उसमें आपको रिमिक्स इस भी काफी सारी मिल जाएंगी और सबसे में सोर्स तो जो है वो है YouTube सबसे में सोर्स YouTube है आप इसमें कोई भी लेटेस्ट लाइक सर्च कर सकते हो लेटेस्ट ट्रैप सौंग्स 2018 सो यह सारे आपको रिजल्स मिलेंगे ट्रैप नेशन जो है काफी अच्छा है तो यहां से आप अलग-अलग सौंग सुन सकते हो या फिर सिंगल्स या फिर कोई भ या मैं सर्च करके दिखा था हूँ कि मार्च में लोग फ्रेंड्स देख सकते हो काफी सारे रिमिक्स आ चुकी है फ्रेंड्स की जो फर्स्ट वाला र्ड रेपैडिट है फिर सेकेंड यह सारे रिमिक्स आप सुनिये तो आपको उच्छी लगती है तो आप डाउनलोड तो यह मैंने वेबसाइट के बार में बता दिया इसको डाउम्लोड आप कीजिए बाद में इसको अर्रेंज कीजिए जो कि मैं पहले बता चुका हूँ और अब हमें मेन चीज़ देखना है वो है कि जो मेरी सॉंग कलेक्शन हो मैं आपको दिखाता हूँ तो चलिए देखते हैं मैं आपको मेरी कलेक्शन दिखाने वाला हूँ आप देख सकते हूँ यहाँ पर मैंने जो इस पीसी माइ कम्पूटर पोल के रखा है सबसे पेलए आपको मेरी सेपरेट बना दिया है इसमें सिफ सौंगे मेरा स्टड़ी मेट्रियल पोट्यू संग्स सबसे पहले डेख सकते हैं जो फस्ट फोल्डर है दीजे जैनिश के नाम से तो इसमें मेरी सिंप्लेक्शन है और उसके बाद में जो है वह बुजरादी सा इसमें बॉलिवूट सॉंग्स आ रहे हैं लाइक मुवी वाइज यह अरेंज है यह 438 आइटम से इसमें तो अगर आप जैसे यह मुवी खोलोगे तो इस मुवी के सारे सॉंग्स आपको मिल जाएंगे इस इस आप से यह सब मैंने ओरिजिनल सॉंग्स जो है अरेंज किये हु अरेंज करते हैं तो इसमें अब देख सकते हो कि यह जैसे आप सेकंड रो वानज कर रखे हैं एक 2017 अगर आप देखोगे तो इसमें मेरे पास 438 सॉंग्स इसमें भी है और उसके बाद अगर आप देखो जैसे ट्रांस डीजे में अगर आप जाओगा तो मेरे ट्रांस वीडियो जैसे ये मेरे कुपी के म्यूजिक है और उसके बाद ट्रैक लिस्ट आप देख सकते हो मेरी मैंने इसमें काफी सारे सॉंग्स डाउनलोड कर रखें टू सेवेंटी इसमें डाउनलोड से स्टांमलोड किया कि इसमेंDiencepell कि जो हता है उसके बाद में काफी सारे फोल्द ये येज़े पार्टी अब देख सकते हो कि उसके बाद में है गर्ला कू . three इतने सारे मेरे पास यह इसकी कलेक्शन है तो आपको जो सॉंग जी से आप से चाहिए आप उस हिसाब से जैसे यह बजन भी मेरे काम कभी यूस पड़ जा तो इसका भी मैंने एक फोलर लग बना रखा है और यहां पर आप देखो तो मैं अब को मेरे डाउन लोड फोलडर अगर दिखाू तो डाउनलोड में आप सब्सक्राइब इस और बात में इन डाउनलोड को मैं फोल्डर में फोल्डर में इसे लगा देता हूं तो बस यह मेरे को दिखाना था उसके बाद और एक चीज़ मैं आपको बता दो कि मैं काफे सारे software के ओपर ला रहा हूँ जैसे mix है record box है बस इनके ओपर मैं वीडियो बनाऊँगा और लेके आऊँगा okay guys so I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा होगा तो like करना मत भूलना चैनल को subscribe करना मत भूलना क्योंकि काफे सारे interesting वीडियो जाने वाली है और हमारा जो दूसरा चैनल है six slick skull studio जिसकी link भी आपको description में मिल जाएगी उस चैनल को भी subscribe करना मत भूलना क्योंकि उस पर हम लोग regularly FL studio या mean production के लिए जो बाते बताते हैं और उस चैनल पर हम every Sunday new tip देते हैं जैसे इस Sunday को हमने vocal chops का जो दिया था और इस चैनल पर आपको DJing के related knowledge मिलता रहेगा तो आज अबने बात कीजिए music library maintain करने की song कैसे download करना है कैसे आपको setup करना है मैंने काफी detail में बताया आप तो I hope आपको अच्छा लगा होगा thanks for watching bye bye